एक के जी atta में कितनी रोटी बनती हैं या एक किलो आटे से कितनी रोटियां बन सकती हैं, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। एक किलोग्राम जो atta होता है उसमें एक हज़ार ग्राम होता है। तो अगर हम एक तरीके से अंदाज़ा लगाएं कि 30-35 ग्राम की आप एक रोटी बनाएं तो लगभग 30 रोटियां बन सकती हैं। तो एक किलो आटे से 20 से 30 रोटी आप बना सकते हैं। ज़्यादा ही पतली बनाएं, ज़्यादा ही छोटी बनाएं तो आप 35-40 भी बना सकते हैं। वो डिपेंड करता है कि आप किस साइज़ की रोटियां बना रहे हैं और कितनी उनको मोटा रख रहे हैं। तो जो एक किलो atta होता है अगर उससे पूरी बनाते हैं तो 20 ग्राम की एक पूरी लगाएं तो लगभग 45-50 पूरियां बन जाती हैं। और पर रोटी का साइज़ जो है पूरी से थोड़ा बड़ा होता है और कई बार मोटाई भी ज़्यादा होती है, तो उससे हम आधा भी पकड़ें तो 25 से 30 रोटियां आप आसानी से एक किलोग्राम आटे से बना सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें।